नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट की कुछ बड़ी खबरें जो आप लोगों को नज़र में रखनी है। सबसे पहले खबर निकल के आ रही है HDFC ट्विंस को लेकर। कंपनी के सीएफओ ने एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है, बताया है कि भाई HDFC bank and HDFC का मर्जर है वो यहाँ पर जुलाई एंड के पहले पहले हो जाएगा और ये जो यहाँ पर मर्जर होने के बाद इंडिया की सबसे बड़ी डिपॉजिटरी वाली और सबसे ज़्यादा यहाँ पर कस्टमर बेस वाली ये कंपनी बैंक बन जाएगी। तो यार ये एक बहुत ही बड़ा ह्यूज मर्जर है और इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर्स के ऊपर ज़रूर से पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर से एक और खबर रिसेंटली आई थी, कंपनी ने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अनाउंसमेंट किए थे। यहाँ पर कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को उन्नीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड अनाउंसमेंट किया था। प्रॉफिट के अंदर भी ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर ट्वेंटी परसेंट के आसपास का ग्रोथ था। Overall quarter and quarter base के ऊपर भी रिजल्ट यहाँ पर अच्छे निकाले थे। एनपीएस भी मैनेजेबल देखने को मिल रहे थे। ओवरऑल रिजल्ट के अंदर बहुत ही बढ़िया यहाँ पर से कंपनी ने ग्रोथ दिखाया था। टोटल इनकम के अंदर ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर 31% का ग्रोथ था। तो भाई अभी यहाँ पर इस कंपनी के शेयर में ऐसा तो क्या हो रहा है जिसकी वजह से आज के दिन 1.9%, 1.78% कंपनी का शेयर डाउन है। तो इसके पीछे का रीज़न ये है कि भाई हर बार हमने यहाँ पर एक चीज़ नोटिस की है कि भाई HDFC का, HDFC bank का किसी भी यहाँ पर HDFC ग्रुप की किसी भी कंपनी का जब भी रिजल्ट आता है ना, वो तो यहाँ पर से मार्केट में जब भी ओपन होता है, मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट भी निकालेगी या बहुत ख़राब भी रिजल्ट निकालेगी ना, तो दूसरे दिन कंपनी का शेयर पिटता ही है। तो यार यही चीज़ यहाँ पर एक बार फिर से रिपीट हो रही है। और स्टॉक मार्केट में हमने देखा है कि न्यूज़ की वजह से जो हिस्ट्री रिपीट होती है ना, वही यहाँ पर से होता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, बाकी आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, HDFC and HDFC bank दोनों ही यहाँ पर से एक बहुत ही बड़ी कंपनी है और ये दोनों मर्जर होने के बाद अपना कस्टमर बेस बहुत ज़्यादा बड़ा कर देगी, जिसकी वजह से कंपनी के जो बाकी कॉम्पिटिटर्स बैंक्स है उसको यहाँ पर से आ, इसको कंपटीशन देने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। उसी के साथ साथ कंपनी ने सोलह सौ साठ रुपये, सोलह सौ पचास रुपये के आसपास के सपोर्ट लेकर एक बार फिर से कंपनी का शेयर लाइफ टाइम हाई के लेवल्स छू सकता है। तो इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रख के चलना। अगली खबर निकल के आ रही है इन्फोसिस को लेकर। कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए थे और रिजल्ट यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। इसी वजह से आज के दिन मार्केट में इन्फोसिस के शेयर में बहुत ही ज़्यादा बड़ी पिटाई देखने को मिली है। आप लोग देखने जाओगे तो ऑलमोस्ट साढ़े दस प्रतिशत कंपनी का शेयर डाउन देखने को मिल रहा है। पॉसिबिलिटीज ये है कि भाई कंपनी के शेयर में यहाँ से और गिरावट आ सकती है। रीज़न यहाँ पर से सिंपल सा है कि भाई कंपनी का ओवरऑल यहाँ पर जो आईटी सेक्टर है ना, वो यहाँ पर से ओवरऑल अच्छा रिजल्ट निकाल रहा है। यूएस बाजार में देखने जाए तो अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। हमारे इंडिया में TCS का भी एक रिजल्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया है, एक्सपेक्टेशन से थोड़ा यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस किया है। बाकी यार इन्फोसिस ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया इसी रीज़न की वजह से कंपनी के शेयर में गिरावट आई है। ये गिरावट कब तक जारी रहेगी इसके ऊपर कुछ अभी यहाँ पर बोला नहीं जा सकता है, पर मेरे को ऐसा लगता है कि यार इन्फोसिस के शेयर में एक बार फिर से खरीदारी करने का मौका मिल रहा है। हो सकता है आने वाले समय में कंपनी का शेयर एक हज़ार रुपये से भी नीचे की प्राइस के ऊपर चला जाए, पर कंपनी के शेयर में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा इन लॉन्ग टर्म आने वाले पाँच साल में कि ये कंपनी का शेयर ऊपर आएगा ही नहीं, ठीक है। इन्फोसिस हमेशा से एक चीज़ यहाँ पर ज़रूर से किया है कि भाई जब भी गिरावट आती है ना लोअर लेवल्स के ऊपर जिन्होंने भी इस कंपनी के शेयर को खरीदा है वो लोग यहाँ पर से बहुत ही ज़्यादा मीडियम टर्म के अंदर, मतलब दो तीन साल के अंदर, तीन चार साल के अंदर अच्छा पैसा बनाया है, ठीक है। इन्फोसिस के शेयर में इन्वेस्टेड हो तो होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना। कुछ सपोर्ट लेवल्स आएंगे जैसे कि नौ सौ अस्सी रुपये का एक अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिलता है। ये लेवल्स के आसपास खरीदारी करने के मौके है। जब कंपनी का शेयर ये लेवल्स के आसपास आएगा तब आप लोगों को अपडेटेड वीडियोस के अंदर सारी जानकारी दे दूंगा। अगली यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है Tata Motors को लेकर। Tata Motors का शेयर पिछले कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा फोकस में है। कंटिन्यूस इस कंपनी ने अपने व्हीकल्स की जो प्राइसिंग है वो बढ़ाई है। अभी भी आप लोग देखने जाओगे तो इस कंपनी ने पैसेंजर व्हीकल के अंदर ऑलमोस्ट 0.6% का इजाफा किया है प्राइसिंग के अंदर। इसमें ये कंपनी के सभी पैसेंजर व्हीकल आ गए, मतलब Tata Motors की सभी जो गाड़ियां हैं ना, फोर व्हीलर्स है, तो वो सभी यहाँ पर से गाड़ियों का एक में से प्राइसिंग बढ़ने वाला है। इसी वजह से यहाँ पर आज के दिन Tata Motors के शेयर को भी ध्यान में रख के चलना है। रीज़न यहाँ पर से ये है कि भाई कंपनी के यहाँ पर ओवरऑल बेनिफिट, मतलब कंपनी यहाँ पर प्राइसिंग बढ़ाती है तो कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन्स मैनेजेबल हो जाएंगे, प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, तो यार ओवरऑल कंपनी को फ़ायदा ही होगा, ठीक है। बाकी एज ए इन्वेस्टर आप लोग देखने जाओ तो ये अच्छी खबर है, एज ए यूज़र देखने जाओ तो आप लोगों के लिए एक बुरी खबर निकल के आ रही है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है अरबिंदो फार्मा इस कंपनी को लेकर। कंपनी सेटअप करने जा रही है ऑन्कोलॉजी ब्लॉक, जो यहाँ पर इस कंपनी की जो इंस्टीट्यूट है M N M N J institute, इसके अंदर 80 करोड़ रुपीस लगाकर ये यहाँ पर से ऑन्कोलॉजी ब्लॉक करके एक यहाँ पर पूरा एक डिपार्टमेंट यहाँ पर सेटअप करने जा रही है। और ये जो यहाँ पर से डिपार्टमेंट सेटअप करने का रीज़न ये है कि भाई कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत इन्होंने यहाँ पर से ये फंडिंग को इनिशिएट किया है, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर अच्छी खबर है अरबिंदो के इन्वेस्टर को लेकर। बाकी यार ये जो यहाँ पर से कंपनी को इनडायरेक्टली फ़ायदा ही होने वाला है। कंपनी ने अपने ही इंस्टीट्यूट के साथ पार्टनरशिप करके, या आप लोग बोल सकते हो अपने इंस्टीट्यूट के अंदर अभी पैसा लगाया है, ठीक है। तो इनडायरेक्टली इस कंपनी को फ़ायदा ही है। तो वही यहाँ पर अच्छी खबर है अरबिंदो फार्मा को लेकर, जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। अगली यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है हैथवे को लेकर। GTPL Hathway की बात करें तो भाई ये कंपनी यहाँ पर पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन में आप लोग देखने जाओगे तो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव दिखा रही थी। अभी क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। इस कंपनी के जो रिजल्ट्स के अंदर नेट लॉस अराउंड बारह करोड़ रुपीस के आसपास का देखने को मिल जाता है। कंपनी ने यहाँ पर से नेट लॉस किया है। आप लोग देखने जाओ पिछले साल के कंपैरिजन में देखने जाओगे तो पिछले साल कंपनी ने 55 करोड़ रुपीस के आसपास का प्रॉफिट जनरेट किया था। अभी इस क्वार्टर के अंदर कंपनी लॉस जनरेट करी है। तो ये एक यहाँ पर कंपनी के लिए दिक्कत वाली बात है और इसी वजह से आज के दिन कंपनी के शेयर में साढ़े दस प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। और एक ही चीज़ मैं बोलूँगा, जो आप लोग GTPL Hathway के शेयर में इन्वेस्टेड हो, तो मैंने यहाँ पर से आप लोगों को पहले भी बोला है, ये जो यहाँ पर से इंडस्ट्री है ना, लॉन्ग टर्म के अंदर डिक्लाइनिंग इंडस्ट्री है। इस इंडस्ट्री के अंदर शॉर्ट टर्म में पैसा बन रहा है तो शॉर्ट टर्म में पैसा बनाकर निकल जाओ। बाकी यार आने वाले समय में और भी बहुत ही बड़ी बड़ी, मतलब ये यही सेगमेंट के अंदर आप लोग टीवी इंडस्ट्री के अंदर आ, ये क्या सेटअप बॉक्स वाला जो इंडस्ट्री है ना, वो यहाँ पर पूरे की पूरी तरीके से तबाह हो जाएगा। ओटीटी जैसी जो यहाँ पर टेक्नोलॉजी है वो आने वाले समय में ज़्यादा ग्रो करने वाली है, तो इसलिए आप लोगों को ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रख सकते हो, बाकी न्यू इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक हज़ार बार सोचना। इसी के साथ साथ अगली खबर निकल के आ रही है ब्राइटकॉम इस कंपनी को लेकर। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से आज के दिन एक बार फिर से गिरावट देखने को मिली। सेबी यहाँ पर से इस कंपनी के कुछ केसेस को लेकर, अकाउंटिंग फ्रॉड को लेकर यहाँ पर से एलिगेशन लगा रहा है और इसके लिए इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। इसी खबर के चलते ब्राइटकॉम के शेयर में आज के दिन लोअर सर्किट लगी है। पाँच परसेंट कंपनी का शेयर डाउन देखने को मिलता है। चौदह पॉइंट सात पर चौदह पॉइंट सात रुपये पर कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है, ठीक है। वैसे यार आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, ब्राइटकॉम इस कंपनी के शेयर में पिछले कुछ टाइम में बहुत बड़ी गिरावट आई है। पिछले एक साल के अंदर कंपनी का शेयर 83% डाउन है, ठीक है। तो आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा कि भाई ये कंपनी के शेयर में जब तेज़ी आई थी ना, तब सब लोगों ने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। मतलब बहुत ही शॉर्ट टर्म के अंदर कंपनी ने एक डेढ़ साल के, एक साल के अंदर ही अंदर कंपनी ने ऑलमोस्ट 2850 परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया था। अभी गिरावट आई है तो उसी प्रकार की आएगी। ये कुछ चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है जाइडस लाइफ साइंस इस कंपनी को लेकर। कंपनी को यूएसएफडीए की तरफ से हेमोडायनामिक स्टेटस इंप्रूवमेंट इंजेक्शन करके एक यहाँ पर इनकी दवाई है, इंजेक्शन है, उसको यहाँ पर यूएसएफडीए की तरफ से फाइनल नॉट मिलता हुआ नजर आ रहा है। और इसी खबर के चलते यूएसएफडीए की ये मंजूरी मिलने के चलते आप लोग जाइडस लाइफ साइंस के शेयर को ज़रूर से नज़र में रख के चलना। आज के दिन ओवरऑल कंपनी का शेयर अच्छा पॉजिटिव रुख दिखा रहा है। आप लोग जो इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो होल्ड एंड कंटिन्यू करके चल सकते हो। ये कंपनी यहाँ पर से लाइफ साइंस सेक्टर के अंदर या फार्मा सेक्टर के अंदर बढ़िया काम करी है, अपनी टेक्नोलॉजी को लगातार डेवलप कर रही है, ठीक है। तो इन्वेस्टेड हो होल्ड रख सकते हो। लोअर लेवल्स के ऊपर कंपनी के शेयर में खरीदारी करने के मौके मिलता है तो खरीदारी करके भी चल सकते हो, जो लॉन्ग टर्म के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो, ठीक है। अगली यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है मुथूट फाइनेंस को लेकर। कंपनी ने यहाँ पर से 300 करोड़ रुपीस उठाया है एनसीडीएस के थ्रू और ये कंपनी यहाँ पर से 300 करोड़ रुपीस उठाकर आने वाले समय में और भी ज़्यादा लोन देने में, जो यहाँ पर से लोन अगेंस्ट गोल्ड एंड वो सारी चीज़ों के अंदर कंपनी इन्वेस्ट करेगी, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स के लिए कंपनी यूज़ करने वाली है इन पैसों का। तो ये कुछ यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चल सकते हो। एनसीडीज़ के थ्रू ये कंपनी यहाँ पर इतना पैसा उठा रही है तो ओवरऑल कंपनी के शेयर में अच्छी यहाँ पर खबर है, इसीलिए आप लोग मुथूट फाइनेंस के शेयर को भी नज़र में रख के चलना। अगली खबर निकल के आ रही है Torrent Power इस कंपनी को लेकर। कंपनी के सीएफओ ने अभी रिज़ाइन कर दिया है। ललित मलिक करके इनके सीईओ थे जो यहाँ पर पिछले कई सालों से कंपनी के साथ जुड़े हुए थे। इन्होंने यहाँ पर से रिज़ाइन करने के पीछे का रीज़न यहाँ पर ये बताया कि ड्यू टू हेल्थ रीज़न यहाँ पर इन्होंने रिज़ाइन किया और ये जो यहाँ पर से इसका इमीडिएट इफेक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर ज़रूर से देखने को मिलेगा। अगली खबर निकल के आ रही है Torrent Power इस कंपनी को लेकर 920 मेगावाट का इलेक्ट्रिसिटी ये कंपनी यहाँ पर से अपने प्लांट में से सप्लाई करेगी एनटीपीसी को। तो ये एक यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कंपनी ने किया है। तो ये एक यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी खबर है इस कंपनी को लेकर। बाकी इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर कुछ ज़्यादा पड़ा नहीं है। जो यहाँ पर से कंपनी के सीएफओ ने रिज़ाइन किया है ना, उसका इम्पैक्ट ज़्यादा तेज़ी से कंपनी के शेयर के ऊपर डैमेज करता हुआ नज़र आ रहा है। अराउंड 2.7 परसेंट कंपनी का शेयर आज के दिन डाउन देखने को मिल जाता है और कंपनी के शेयर में थोड़ी और भी अभी गिरावट आ सकती है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है Vedanta को लेकर। कंपनी ने एनसीडीज के थ्रू टोटल यहाँ पर इक्कीस करोड़ रुपीस उठाने का फैसला किया है। फॉक्सकॉन की डील के लिए कंपनी कहीं ना कहीं से पैसा उठाने की कोशिश कर रही है और इसमें ये कंपनी अच्छी तरीके से कामयाब भी हो रही है और इसी वजह से कंपनी के शेयर के अंदर 1.05 परसेंट की आज के दिन तेजी भी देखने को मिली। इन्वेस्टेड हो तो आप लोग Vedanta के शेयर में होल्ड एंड कंटिन्यू करके चल सकती हो। अगली खबर निकल के आ रही है Vodafone Idea को लेकर। कंपनी को 200 करोड़ रुपीस का नेटवर्क ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है चाइनीज फर्म ZTE की तरफ से। तो ये एक यहाँ पर से Vodafone Idea को लेकर अच्छी खबर है। इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर कुछ ज़्यादा पॉजिटिव या नेगेटिव नहीं देखने को मिल रहा है, क्योंकि यार Vodafone Idea की ऑलमोस्ट यहाँ पर हालत अभी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और इसका यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा अच्छी खबर आती है गवर्नमेंट की तरफ से इस कंपनी के कर्जे को लेकर, या तो उस प्रकार की खबर से कंपनी के शेयर के ऊपर पॉजिटिव रुख हो सकता है। बाकी यार ये छोटी मोटी खबरों से इस कंपनी के अंदर कुछ ज़्यादा बड़ा उछाल नहीं आएगा कंपनी के शेयर में, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है TCS को लेकर। कंपनी यहाँ पर से अपने टॉप परफॉर्मर एम्प्लॉयज़ है उनकी 12 टू 15 परसेंट सैलरी हाइक करने वाली है, ऐसा यहाँ पर TCS का प्लान है। इसके पीछे का रीज़न यहाँ पर से कंपनी ने ये बताया है कि ओवरऑल मोटिवेशन पर्पस के लिए ये कंपनी इस प्रकार का डिसीजन ले रही है, ठीक है। बाकी यार कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आज के दिन Infosys के शेयर में पिटाई होने की वजह से ओवरऑल आईटी मार्केट यहाँ पर डाउन है। इसका इम्पैक्ट इनडायरेक्टली TCS के शेयर के ऊपर भी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। बाकी TCS को लेकर एज सच कोई भी यहाँ पर नेगेटिव न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से कंपनी का शेयर डाउन हो, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है Godrej Properties इस कंपनी को लेकर। कंपनी ने टोटल 12 जगह पर एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर लैंड परचेज की है और इसके पीछे का यहाँ पर से कंपनी ने रीज़न बताया है कि भाई कंपनी आने वाले समय में इन जगह पर अपनी नई बिल्डिंग्स एंड नई इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करेगी। बताया जा रहा है न्यू प्रोजेक्ट्स की बात करें तो टोटल ये कंपनी बत्तीस हज़ार करोड़ रुपीज़ के आसपास का सेल्स जनरेट करेगी इन जगह को बाय करने के बाद, इन जगह पर एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के बाद, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर कंपनी ने पोटेंशियल को लेकर कुछ बड़े बयान दिए है। बाकी इसका खबर का इम्पैक्ट कुछ ज़्यादा कंपनी के शेयर के ऊपर रहा नहीं है। टॉप ले मतलब कंपनी के शेयर में शुरुआत के सेशन में अच्छी तेज़ी थी, उसके बाद कंपनी के शेयर में गिरावट आ चुकी है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है पीसीबीएल इस कंपनी को लेकर। कंपनी 800 करोड़ रुपए का कॉमर्शियल प्रोडक्शन प्लांट लगाने वाली है, जहां पर ये कंपनी का जो लोकेशन रहेगा वो तमिलनाडु रहने वाला है। इसी के साथ साथ कंपनी ने यहाँ पर से ये जो प्लांट की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको इंट्रोड्यूस किया है। फर्स्ट फेज के अंदर 63,000 टन्स पर एनम की कैपेसिटी रहेगी, उसके बाद धीरे धीरे करके प्रोडक्शन रेट को इंक्रीज किया जाएगा। टोटल यहाँ पर से प्रोडक्शन सेकेंड स्टेज के अंदर one lakh seventy three thousand tons per annum की रहने वाली है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है पीसीबीएल इस कंपनी को लेकर। इसकी वजह से आज के दिन कंपनी के शेयर में ओवरऑल तेजी बनती हुई नजर आ रही है, ठीक है। अगली यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है रत्ना इंडिया इस कंपनी को लेकर। रत्ना इंडिया की बात करें जो यहाँ पर रिवोल्ट मोटर्स के अंदर मेजोरिटी स्टेक होल्डर है, और इस कंपनी ने यहाँ पर से बोला है कि भाई ये कंपनी यहाँ पर क्या करने वाली है, अलग अलग फाइनेंशियल स्कीम के तहत ये कंपनी अपने ओवरऑल इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स की जो कॉस्ट है वो सिक्स परसेंट सिक्स परसेंट के आसपास डिक्रीज कर सकती है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है, ऐसा यहाँ पर कंपनी का प्लान है। बाकी रिवोल्ट मोटर्स इस कंपनी के जो यूज़र्स है, ये जो यहाँ पर बाइक्स परचेस करना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। बाकी रत्न इंडिया ये जो यहाँ पर कंपनी ये प्राइसिंग कम कर रही है, तो इसके पीछे का रीज़न यहाँ पर हो सकता है कि भाई सेल्स कम आ रही हो या यहाँ पर से व्हीकल कम बिक रहे हो, ठीक है। बाकी यार ये खबर के चलते आप लोग इस कंपनी के शेयर को ध्यान में रख के चलना। अगली खबर निकल के आ रही है सुना कॉमस्टार को लेकर। Company electric vehicle and non electric vehicle OEMs के लिए एक न्यू प्लांट लगाने वाली है 231 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करके पुणे के अंदर। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है जहाँ पर से ये कंपनी अलग अलग यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं, नॉर्मल यहाँ पर फोर व्हीलर्स होते हैं, उनके जो ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स होते हैं वो ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करेगी, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है जहाँ पर ये कंपनी का न्यू प्लांट के अंदर मेनली ये कंपनी 1.8 मिलियन गियर्स एंड बताया जा रहा है कि भाई आ, ये कंपनी अपने जो गियर्स मैन्युफैक्चरिंग है ना उसको यहाँ पर और ज़्यादा इंक्रीज कर रही है, इसके लिए कंपनी यहाँ पर ये न्यू प्लांट लगा रही है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है जीएसपीएल इस कंपनी को लेकर। कंपनी न्यू प्लांट लगाने वाली है, न्यू यहाँ पर से मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करेगी। 1.2 मिलियन मैट्रिक टन पर एनम की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए रेल मिल्स की। ये रेल मिल्स आप लोग ने देखा ही होगा जो यहाँ पर से जिसके ऊपर रेल की पटरी आप लोग ऐसे बोल सकते हो। तो यार इसको यहाँ पर उसकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है ना इसको बढ़ाने के लिए कंपनी यहाँ पर से ये पूरी कोशिश कर रही है, ठीक है। कंपनी का प्लान है कि भाई आने वाले समय में इनका जो ओडिशा वाला जो प्लांट है उसको यहाँ पर से और ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाकर 2.2 मिलियन मैट्रिक टन पर एनम पर पहुँचा दे, ठीक है। और इसकी वजह से आप लोग जी के शेयर को भी नज़र में रख के चलना। अगली यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है लोधा डेवलपर इस कंपनी को लेकर। कंपनी यहाँ पर प्लान करी है अपने शेयर होल्डर्स को बोनस शेयर इशू करने का। कंपनी यहाँ पर से 19 तारीख याद रखना 19 अप्रैल को कंपनी यहाँ पर डिविडेंड नहीं डिक्लेयर करेगी, पर उसके रिगार्डिंग यहाँ पर कंपनी बोनस शेयर या कुछ बड़ी अनाउंसमेंट कर सकती है। तो इसलिए आप लोग लोधा डेवलपर को नज़र में रख के चलना। कुछ बड़ी अनाउंसमेंट आती है बोनस शेयर को लेकर तो हो सकता है आने वाले समय में कंपनी के शेयर में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिले, ठीक है। बाकी इसी खबर की वजह से आज के दिन कंपनी के शेयर में एक अच्छा उछाल देखने को मिल चुका है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye, love, good bye. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.